इस वक्त की दुखद खबर जो है वो पुंछ जिला के बाटा दूड़ियां इलाके से आ रही है, जहां पर एक दर्दनाक हादसा पेश आया है और इस हादसे में तीन से चार भारतीय सेना के जवान जो हैं वो शहीद हो गए हैं। इस बात की जानकारी जो सूत्र हमें दे रहे हैं कि पुंछ जिले के अंदर जो बाटा दुनिया इलाका है वहां पर एक भारतीय सेना की जो गाड़ी है अचानक वो धूं धूं कर जलने लगी और इस आग में तीन से चार जो सैनिक हैं वो जो हैं वो शहीद होने की खबर इस वक्त जो है वो हमारे पास मौसूल हो रही है। और आपको ये बता दें कि अभी कारण जो है वो साफ नहीं हो पाया है कि आखिर किन कारणों से ये आग की घटना जो है वो लगी है, क्योंकि जैसे ही ये आग की घटना हुई और उसके बाद धूं धूं कर वो वाहन जो है वो जलने लगा जिसमें भारतीय सेना के जवान शहीद थे। आग की लपटें जो हैं वो उस वाहन से देखने को मिली और आसपास के इलाके में जो भारतीय सेना के जवान हैं और जो दूसरी टीमें थी वो रेस्क्यू करने के लिए वहां पर पहुंची। जवानों को रेस्क्यू किया गया, कुछ जवान जो हैं उन्हें अस्पताल में ले जाया गया है, लेकिन दुखद खबर यह है कि तीन से चार जवान जो हैं वो इसमें शहीद होने की खबर जो है वो मौसूल हो रही है। और ये भी बता दें कि वो वीडियो हमारे पास मौजूद है जिस वीडियो में ये जलता हुआ वाहन जो है वो दिखाई दे रहा है, लेकिन वो वीडियो जो है वो सोशल मीडिया गाइडलाइन के मुताबिक जो है वो हम आप तक नहीं साझा कर रहे हैं, क्योंकि ये तस्वीरें जो हैं वो विचलित कर सकती हैं, इसलिए ये जो वीडियो है वो हम अपनी स्क्रीन पर जो है वो नहीं दिखा रहे हैं। लेकिन पुंछ से ये दुखद खबर है कि भारतीय सेना के तीन से चार जवान जो हैं वो इस वक्त शहीद होने की खबर है। और जिस बस में आग लगी है अभी फिलहाल सेना की तरफ से इस बात की पुष्टि जो है वो नहीं की गई है, कोई आधिकारिक बयान सेना की तरफ से इसको लेकर नहीं आया है कि आखिर कारण जो है वो क्या रहे हैं इस पूरी घटना के पीछे कि आग जो है वो क्यों लगी है। लेकिन जो सूत्र हमें बता रहे हैं, जो जानकारी इस वक्त हमारे तक पहुंच रही है, उस जानकारी के मुताबिक इस वक्त जो है वो ये जानकारी आ रही है कि जो वाहन सेना का जा रहा था जिसमें कई जवान जो हैं वो सफर कर रहे थे और अचानक आसमानी बिजली जो है वो गिरने से इस वाहन में आग जो है वो लगी है। ये जानकारी जो है वो हमारे जो सूत्र है वो हमें दे रहे हैं, क्योंकि शुरुआती जानकारी है। लेकिन मैं फिर आपको बता दूं कि अभी सेना की तरफ से इस बात को लेकर कोई पुष्टि जो है वो नहीं की गई और जब तक सेना इसको लेकर जांच के बाद पुष्टि नहीं करती है तब तक कुछ भी कहा जाना बिल्कुल सही नहीं होगा, जल्दबाजी होगी कुछ भी कहना। लेकिन जो हमारे Sources हम तक कंफर्म कर रहे हैं वो कंफर्मेशन इस बात की है कि जो बिजली है आसमानी वो शायद गिरी है और उस बिजली के गिरने से इस वाहन में आग जो है वो लगी है। लेकिन जो सूत्र बता रहे हैं कि तीन से चार जवान जो हैं उन्होंने शहादत पाई है। अभी सेना की तरफ से इस पर भी कोई कंफर्मेशन जो है वो नहीं दी गई है कि कितने जवान जो हैं वो इसमें शहीद हुए हैं। लेकिन फिर आपको बता दूं कि आज दुखद खबर जो है वो पुंछ जिला से आई है, जहां पर जो बाटा दुनिया इलाका है उस इलाके में सेना के एक वाहन जो है उसमें आग लगी है और उसके बाद आग लगने के बाद तीन से चार जवान जो हैं वो शहीद हुए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। फिलहाल अभी सेना की तरफ से इस पर बयान क्या आता है उसको लेकर जो है सबकी निगाहें जो है वो टिकी हुई हैं और तब तक कुछ भी कहना जो है वो असंभव होगा कि आखिर ये हादसा जो है वो किस तरह से पेश आया है। फिलहाल के लिए मुझे दें इजाज़त और आप देखते रहे UNT. नमस्कार।